Hello everyone, good afternoon. दिन है मंगलवार का और आज जो है ना मैं आपके साथ एक अलग सी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। I hope आप में से किसी ने ये खाई होगी, अगर खाई हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना। तो ये हैं सिंबल, इन्हें हमारे यहाँ सिमलोटे भी बोलते हैं, वैसे सिंबल बोला जाता है इनको। तो ये जब मैं अभी गाँव गई थी ना तो मेरी सासू माँ ने ये दिए थे, क्योंकि मुझे ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं खाने में, तो इसलिए मैं लेकर आई थी। तो ये मैंने उबाले हैं कुछ, और जो ये ग्रीन ग्रीन दिखाई दे रहे हैं ना वो कच्चे हैं। तो इनको बनाना जो है ना बहुत इजी होता है और बहुत टेस्टी इसकी सब्ज़ी बनती है। तो वही बस मैं आपके साथ आज शेयर करूँगी। तो ये उबले हुए हैं, मैंने ये उबाले थे, तो मैंने सोचा आपके साथ जो है ना रेसिपी शेयर कर देती हूँ। और ये जो साइड में दिखाई दे रहे हैं ये कच्चे सिंबल हैं, तो इन्हें मैं कभी आगे नेक्स्ट बना लूँगी। तो इनको जो है ना ये ना मतलब मैं जब पहले जैसे नोएडा भी रहती थी तब भी मुझे ये कहीं मार्केट में नहीं दिखाई देते थे, और अब यहाँ रहती हूँ तो अब भी मतलब सब्ज़ी लेने जाते हैं तो ये कहीं पर दिखाई नहीं देते। तो इसलिए जब भी हम कभी जो है घर जाते हैं ना तो तब लेकर आ जाते हैं। ये जो है वैसे विंटर में ही मिलते हैं। तो अभी बस मैं इनको बना रही हूँ। इनको बनाना बहुत आसान है। इसके लिए जो है आपको बेसन चाहिए होता है और छाछ चाहिए होता है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ना एक टेबल स्पून जो है बेसन लिया है, और जो सिंबल मैंने बॉईल किए थे ना उनको अच्छे से मैश कर लूँगी। थोड़ा सा बेसन मैंने और डाला था, हाफ़ टी स्पून, और अच्छे से मैश करने के बाद बेसन इसमें मिक्स करने के बाद इसमें मैंने ऐड कर दिया है छाछ। तो ये छाछ भी जो है ना घर का ही था, मेरी मम्मी ने दिया था। और अभी जो है ना मैं इसमें हल्दी और मिर्च डाल दूँगी, जो मिक्सर मैंने रेडी किया था। और इस सब्जी को जो है ना अजवाइन में बनाते हैं, तो मैंने तेल लिया है, तेल में डाला है अजवाइन और फिर प्याज जो कट की थी ना वो डाल दी है। थोड़ा सा हींग डाला था मैंने, और बस फिर जो है बेसिक मसाले मैंने हल्दी और मिर्च छोंक में भी डाला था। और जब छोंक रेडी हो गया था ना उसके बाद मैंने ये मिक्सचर इसमें ऐड कर दिया था। और आपको एक बात ये ध्यान रखनी है कि इस मिक्सचर को आपको जो है ना चलाते रहना है, और नमक इसमें थोड़ी देर बाद में डालना है जब इसमें उबाल आ जाए। तो ये क्या होता है, क्योंकि इसमें छाछ डलता है तो ये मिक्सचर जो है ना थोड़ा सा फटा-फटा सा हो जाता है, बट don't worry, थोड़ी देर बाद जब ये पकने लगता है ना तो ये ठीक हो जाता है। तो यहाँ पर बस जो है सिंबल मेरे पक रहे थे और इनमें जो है उबाल आने लगा था, तो मैंने जो है बाद में इनमें नमक डाल दिया था। और बस इनको भी जो ना अच्छे से कम से कम पंद्रह से बीस मिनट मुझको पकाना है। उसके साथ ही ना मैं आटा लगा रही थी, यहाँ पर आटा लगा के रख दूँगी तो फिर रोटियाँ जो है ना अच्छी बन जाएंगी। और आज डुग्गू गया हुआ था स्कूल, और आज भी इतनी ज़्यादा ठंड थी ना यहाँ, सुबह से ही काफ़ी ज़्यादा फोग आया हुआ था। तो मैंने डुग्गू को जो है आज नहलाकर नहीं भेजा था, क्योंकि उसकी तबीयत भी थोड़ी सी ठीक नहीं थी, खांसी वगैरह हो रही थी उसे, तो इसलिए मैंने उसको ऐसे ही भेज दिया था। आ, सोचा था कि नेक्स्ट डे जो है शावर दिला देंगे। तो अभी बस मैं यहाँ पर रोटियाँ बनाने लगी थी। और ये जो सब्ज़ी होती है ना इसके साथ जो चावल के आटे की रोटी होती है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, बट घर पर अभी अवेलेबल नहीं था, और फिर हस्बैंड का जो है काम वगैरह था तो मैं उनको मार्केट भी नहीं भेज सकती थी। तो फिर मैंने क्या काम किया, मक्के का आटा रखा था घर पर, उसमें थोड़ा सा जो है गेहूँ का आटा मिक्स करके वो रोटियाँ बना रही थी। तो ये रोटियाँ भी ना काफ़ी कड़क बन रही थी तो इस सब्ज़ी के साथ ना थोड़ी कड़क सी रोटियाँ अच्छी लगती हैं। तो हस्बैंड को बोल दिया था कि गरम गरम खा लीजिए, क्योंकि जो मक्के वगैरह की रोटियाँ होती हैं ना वो गरम गरम ही अच्छी लगती है। थोड़ी देर भी रख दो ना तो फिर वो जो है ना सॉफ्ट सी हो जाती हैं। तो बस यहाँ पर जो है ना फटाफट से रोटियाँ बनाकर मैं अपने हस्बैंड को दे रही हूँ, घी वगैरह लगा दूँगी। तो आज जो है ना मतलब मेरा फेवरेट लंच बना था मुझे ये जो सिंपल की सब्ज़ी होती है ना बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। ऐसा होता है कि मैं जैसे घर जाती हूँ ना सर्दियों में तो मेरी मम्मी भी जो है ना स्पेशली ये सब्ज़ी बनाती हैं मेरे लिए, क्योंकि मुझे ये काफ़ी ज़्यादा पसंद है। बट इस बार हम ज़्यादा दिन नहीं रुके तो ये मैं लेकर आ गई थी। तो लंच वगैरह सब हो चुका था, डुग्गू भी आ चुका था और अभी ये था साढ़े तीन, पौने चार बजे का टाइम। तो फाइनली यहाँ पर जो है आज धूप निकल गई थी थोड़ी सी और जिसे देखकर ना मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था क्योंकि जब धूप निकलती है ना तो एक अलग ही एनर्जी आ जाती है, आपका जो है ना काम करने का मन भी करता है। तो फिर बस मैं हमेशा आपको फोग ही दिखाती हूँ अपने यहाँ तो सोचा आज आपको थोड़ी सी धूप भी दिखा देती हूँ जो निकली है। और बस यहाँ पर ना मैं थोड़ा सा रेस्ट कर रही थी तो बस अभी बेड वगैरह को थोड़ा सा ठीक कर दूँगी, उसके बाद जो अपने घर के जो काम होते हैं ना वो करूँगी। और आज क्या हुआ था मतलब किचन को क्लीन वगैरह करने के बाद जब मैं आई थी ना तो मैं ऐसे ही बिस्तर में लेट गई थी क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड लग रही थी मुझे। तो मॉइस्चराइज़र वगैरह लगाना जो है ना मुझे ध्यान नहीं आता और हैंड जो है ना आपको पता ही होगा विंटर में इतने ज़्यादा रफ़ हो जाते हैं। तो बस उठकर सबसे पहले मैंने थोड़ा सा मॉइस्चराइज़र हैंड पे लगाया है और थोड़ा सा लिप बाम लगा लिया है क्योंकि लिप्स भी ना काफ़ी केकी से हो जाते हैं। उसके बाद मैं आ गई हूँ किचन में, मुझे जो है ना पानी गर्म करना था, जो मतलब जिस बोतल से मैं पानी पीती हूँ वो पानी हो चुका था ख़त्म। तो मेरे पास ना कमेंट आ रहे थे, कुछ मेरे सब्सक्राइबर हैं, जैसे एक सिपरा नाम के हैं, तो वो कह रहे थे कि हम दीदी आपको कमेंट करते हैं और आप किसी भी कमेंट का जो है आंसर नहीं करती हो। तो गाइज़ ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, आप जो भी लोग मेरी वीडियो पर कमेंट करते हैं मैं उनका जो है आंसर ज़रूर करती हूँ। पता नहीं कहीं कोई मिस्टेक है कि शायद आपके पास वो आंसर ना पहुँच पाता हो, बट मैं सबके जो है क्वेश्चन का आंसर ज़रूर करती हूँ। तो अभी बस जो है पानी वगैरह गर्म करके ना आज मुझे ग्रोसरी अपनी ऑर्डर करनी थी, तो उसके लिए मैंने एक आइडिया निकाला था। क्या होता था कि जब भी ग्रोसरी मैं मंगाती थी ना कुछ ना कुछ रह जाता था, तो इसलिए मैंने सोचा मैं एक प्रिंट आउट निकाल लेती हूँ ग्रोसरी आइटम का। और ये जो प्रिंट आउट है ना ये मैंने पिंटरेस्ट से डाउनलोड करके निकाला था। हालांकि इसमें जो है ना अब काफ़ी कॉलम नहीं थे, तो वो फिर मैंने ना अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग इसमें राइट डाउन कर लिए थे।
तो बस और एक बात और बताना चाहूँगी कि मैंने मतलब मैं वैसे भी ग्रोसरी मंगाती थी, बस मतलब मेरे माइंड में होता था और मैं ग्रोसरी ऑर्डर कर देती थी। और फिर क्या होता था कि नेक्स्ट टू डेज़ में ही ना मुझे याद आता था, अरे ये तो मैंने मंगाया ही नहीं है। तो फिर जो है ना हस्बैंड से मुझ पर डांट पड़ती थी, वो कहते थे कि तुम कभी लिस्ट क्यों नहीं बनाती हो। और मतलब लिस्ट बनाती थी भी ना तब भी मतलब कुछ ना कुछ रह ही जाता था। तो मैंने ना इसका एक सॉल्यूशन यही निकाला कि मैंने ये प्रिंट आउट निकाला जिसमें ना सब चीज़ों की लिस्ट दी गई है। जैसे एक कॉलम है आपका पल्सेस का, एक है ड्राई फ्रूट, ड्राई फ्रूट्स का नहीं था वो मैंने अपनी तरफ से इसमें ऐड किया है। एक है जो हाउस होल्ड की चीज़ें होती हैं, स्नैक की चीज़ें होती हैं, मतलब सब चीज़ें दी हुई थी, वेजिटेबल, राइस, फ्लावर, मतलब इतने सारे जो है इसमें कॉलम दिए हुए थे। तो इससे जो है ना ग्रोसरी मंगाना इतना आसान हो गया था ना, मतलब मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर कर रही हूँ। मैंने इससे पहले भी जो है ग्रोसरी मंगाती थी, बट जब मैंने इस लिस्ट के अकॉर्डिंग जो है चीज़ें मंगाई ना, तो मतलब जितनी भी चीज़ें घर में नहीं थी वो भी सारी मुझे मिल गई। मतलब मैंने जो है वो कर ली थी, नोट कर ली थी। और जो थी वो भी, क्योंकि मैंने अपने जहाँ मैं अपनी ग्रोसरी स्टोर करती हूँ वो सारे बॉक्सेस निकाल कर मैं चेक भी कर रही थी, तो कुछ एक्स्ट्रा सामान भी नहीं आएगा। तो एक तरह से जो है आपका जो है किचन की सारी चीज़ें भी आ जाएंगी और आपका जो है एक्स्ट्रा खर्च भी नहीं होगा, क्योंकि आप वही चीज़ें मंगाएंगी जो आपके घर में नहीं है। नहीं तो अगर विदाउट लिस्ट के या विदाउट जो है प्लानिंग के अगर हम ग्रोसरी मंगाते हैं, या तो फिर वो जो है चीज़ें कम आती हैं या फिर हम कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें मंगा लेते हैं। तो ये मेरे साथ तो बहुत होता था। तो आ, मैंने ये जो लिस्ट आज ही मैं फ़र्स्ट टाइम इसे ट्राई कर रही थी और मैं इतनी ज़्यादा मतलब सेटिस्फाई थी ना इस चीज़ से। मैं अपने हस्बैंड से भी बोल रही थी कि इस लिस्ट से जो है ग्रोसरी जो है नोट करने में ना मतलब काफ़ी ज़्यादा help मिल रही है। तो मैं सोच रही थी कि ऐसे ही ना मैं एक अपने जो है ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर की भी लिस्ट बनाऊंगी, क्योंकि रोज़ की यही प्रॉब्लम रहती है हम सब housewife की कि आज लंच में क्या बनाएं, डिनर में क्या बनाएं। तो फिर मैंने सोचा जब इस लिस्ट से मुझे ग्रोसरी में इतना help मिला है तो मैं फिर खाने वगैरह की भी लिस्ट बनाऊंगी। और मैंने इस लिस्ट को क्या किया है, अपने फ्रिज की साइड में यहाँ पर मैग्नेट से स्टिक कर दिया है। तो जब भी मतलब मुझे आगे ग्रोसरी मंगानी होगी मैं इसे यहाँ से हटाऊंगी और फिर जो है नोट कर लूँगी। तभी जो है ना मैंने मतलब मैं चाय बनाने ही जा रही थी, तभी हमने जो है ये हीटर ऑर्डर किया था, क्योंकि जो हमारा पहला हीटर था ना वो हम मेरे ससुर हैं जब हम गांव गए थे तो उन्होंने मंगाया था, उन्हें ज़रूरत थी, तो वो वाला हीटर हम गांव में छोड़कर आ गए थे। और फिर ठंड क्योंकि मैंने बताया ना काफ़ी ज़्यादा हो रही थी, तो फिर हमने अपने लिए जो है नया हीटर मंगाया था।
तो बस अभी जो है ना किचन में हस्बैंड वही चेक कर रहे थे हीटर की ये किस तरह से चल रहा था। अच्छा हीटर था, मतलब अभी तो इसके रिव्यू वगैरह काफ़ी अच्छे थे और इसमें जो है टेम्परेचर सेट करने का भी था, तो सही लग रहा था। अब देखते हैं यूज़ करने के बाद ये कितने दिन चलता है, किस तरह का जो है इसका आ, मतलब काम रहता है, कैसे चलता है। तो बस हस्बैंड यहाँ पर चेक कर रहे थे और साथ ही साथ मैं यहाँ पर जो है अपने दूध और जो शाम की चाय होती है ना उसकी तैयारी कर रही हूँ। तो डुग्गू को दूध दे रही हूँ यहाँ पर। तो साथ ही साथ हल्दी वगैरह ख़त्म हो गई थी ना, क्योंकि अभी मैंने ग्रोसरी जो है आ, मैं नोट कर रही थी, तो जो जिस जार में मैं हल्दी निकाल कर रखती हूँ उसमें ख़त्म हो गई थी। तो फिर मैंने अपने ग्रोसरी वाले सेक्शन से हल्दी बाहर निकाल कर रख ली थी, तो वही बस जार वगैरह में डाल रही थी। और साथ ही साथ यहाँ पर जो है ना अपने लिए भी चाय बनाना मैं स्टार्ट कर दूँगी। और मेरी वीडियो पर ना मतलब जो जैसे नए नए सब्सक्राइबर जुड़ते हैं तो ये कमेंट भी बहुत ज़्यादा आता है कि दीदी आप रहते कहाँ हो। तो मैंने कई बार बता दिया है, बट फिर भी बता रही हूँ कि मैं गुड़गांव में रहती हूँ। और गाइज़ आप ना बिल्कुल भी ये मत सोचा कीजिए कि मैं आपके कमेंट का आंसर नहीं करती हूँ, मैं सभी के जो है कमेंट का आंसर करती हूँ। और मतलब जो भी कोई मुझसे कुछ पूछता है मैं वीडियो में बताने की कोशिश भी करती हूँ और मैं पर्सनली भी उन्हें मैसेज करती हूँ। बट कभी-कभी पता नहीं कुछ गड़बड़ हो जाती है कि आप तक शायद वो मैसेज नहीं पहुँच पाता है। तो प्लीज़ इस तरह से जो है मतलब ये मत सोचा कीजिए कि मैं आंसर नहीं करती हूँ, मैं आंसर करती हूँ। और देखिए यहाँ पर जो है चाय बन चुकी थी बातों बातों में, और अभी हस्बैंड को जो है इवनिंग के स्नैक में कुछ खाने का मन कर रहा था। मेरा तो मन नहीं था, मेरा जो है पेट फुल था क्योंकि मैंने लंच आज काफ़ी अच्छे से किया था। सब्ज़ी इतनी टेस्टी बनी थी ना, जैसी मतलब मुझे पसंद है सेम वैसी ही। तो हस्बैंड ने जो है बनाया है अपने लिए सैंडविच, खीरा नहीं था तो इसलिए बस टमाटर और पनीर ही उन्होंने डाला था। साथ ही चाय भी बन गई थी, तो यहाँ पर बस चाय भी मैंने जो है छान ली है। और चाय पीने के बाद देखिए जो ये कहते हैं ना मेरी वीडियो में कि दीदी आपका घर हमेशा इतना नीट एंड क्लीन कैसा रहता है, तो कभी-कभी नहीं होता है जब बच्चा घर में होता है ना और हस्बैंड भी मतलब होते हैं जो मतलब फैलाते ही हैं सामान, तो कुछ इस तरह से जो है ना घर की कंडीशन हो जाती है। तो अभी जो है डुग्गू टीवी देख रहा था ना, तो उसने मतलब सब सारे अपने टॉय वगैरह सब यहाँ पर लाकर रख दिए थे। और हस्बैंड वगैरह भी जो है ना यहीं पर बैठे थे, तो सारे में ब्लैंकेट वगैरह फैले हुए हैं। तो ठंड इतनी ज़्यादा हो रही है तो फिर मैं भी ज़्यादा टोका टाकी नहीं करती हूँ, क्योंकि सच में बिना ब्लैंकेट के बैठा नहीं जा रहा है। यहाँ पर ब्लैंकेट ओढ़ना ही पड़ता है, नहीं तो बहुत ज़्यादा ठंड लगती है। तो अभी बस चाय वगैरह पी थी ना, और डिनर से पहले ना मुझे मतलब ऐसा रहता है कि घर को ना थोड़ा सा साफ़ रहना चाहिए, मतलब जब सोने जाएं या डिनर के बाद मतलब घर हमेशा जो है मुझे प्रेजेंटेबल लगना चाहिए। तो बस वही मैं कर रही थी यहाँ पर, चाहे मुझे दिन में दो से तीन बार करना पड़े, बट मुझे ना अपने घर को अच्छे से क्लीन रखना, हमेशा जो है उसे अरेंज करके रखना अच्छा लगता है।
तो अभी जो है मैं आ गई थी किचन में, मुझे आज अपनी जो मलाई इकट्ठी की हुई थी ना उससे घी बनाना था। तो मैंने ये जो मलाई थी ना वो मॉर्निंग में ही निकाल कर रख दी थी, क्योंकि अभी ठंड इतनी ज़्यादा हो रही है ना, तो फिर अगर तभी हाथ के हाथ बनाओ तो घी अच्छे से बनता नहीं है, इसलिए मैंने सुबह में ही ये जो मेरा मलाई वाला डब्बा था ना वो निकाल के बाहर रख दिया था। और अभी बस मैंने उसका जो है घी बना लिया है। तो हल्का सा गुनगुना पानी डाल दो तो सर्दियों में काफ़ी जल्दी से घी आ जाता है। तो यहाँ पर बस जो है मैं घी बन गया था तो उसको बनने के लिए गैस पर रखूँगी और साथ ही जो इस घी में से दूध सा निकलता है ना उसका मैं आज पनीर बनाने वाली थी। यूजुअली मैं बनाती नहीं हूँ, पहले बनाती थी बट अब नहीं बनाती थी। तो आज मैंने सोचा काफ़ी सारा था, ये डब्बा भर रहा था, तो सोचा चलो आज पनीर बना के देखती हूँ। तो बस एक साइड मैंने घी रख दिया है, दूसरी साइड वो जो दूध सा था ना उसमें नींबू वगैरह निचोड़ कर मैं उसका पनीर बना लूँगी। साथ ही साथ तैयारी कर रही हूँ डिनर की, क्योंकि टाइम हो गया था डिनर का। तो यहाँ पर आज डिनर में बन रहा है पुलाव, तो यहाँ पर बस उसकी तैयारी कर रही हूँ। मैं पुलाव में डाल रही हूँ आलू, टमाटर, मटर और प्याज और थोड़ा सा जिंजर क्रश करके। तो बस यहाँ पर जो है देखिए पनीर मेरा बन चुका था और काफ़ी अच्छा बना था, मतलब मार्केट जैसा तो नहीं था बट ठीक था। आप इसके पराठे वगैरह या पनीर की भुर्जी वगैरह बना सकते थे, खाने में ठीक लग रहा था। और देखिए साथ ही साथ घी भी बनने वाला था बस थोड़ी ही देर में। और ये थी मेरी आज पुलाव की तैयारी, सारा सामान रखा है। और ये चटनी जो मैंने कल आपके साथ शेयर किया था ना, सोया की चटनी, ये इतनी ज़्यादा यम्मी बनी थी ना गाइस, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। मतलब धनिए की चटनी जो होती है ना, मुझे उससे भी अच्छी लगी ये चटनी। तो बस ये चटनी जो है खाऊंगी मैं डिनर में। और साथ ही साथ बस अब घी भी मैंने जो है अपना छान कर रख दिया है। और ये है हमारा आज का डिनर। बहुत सारा मैंने घी डाला है खिचड़ी में, अचार है मूली का, दही और चटनी। तो गाइज़ बस अब चलते हैं वीडियो के एंड की ओर। और आज जो है मेरा यही व्लॉग था, आई होप आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।